नमस्ते साथियों, स्वागत है आपका संस्कृत के इस YouTube channel पर। आप देख रहे हैं कुलदीप सिंह sanskritamritam. आज की हमारी जो चर्चा होगी भर्तृहरि के नीति शतक में से धन से संबंधित जितने भी पद्य हैं उन सबको लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण, क्योंकि इस युग में धन जितना महत्वपूर्ण है उससे अधिक महत्वपूर्ण शायद कुछ भी नहीं। तो चलते हैं अपन पद्यों की ओर। सबसे पहला जो श्लोक है इसे शार्दूल विक्रीडितम में लिखा गया है। जातिर्यातु रसातलं गुणगणै तत्राप्यधो गम्यतां शीलं शैलतटात् पतत्वभिजन संदह्यतां वह्निना शौर्ये वैरिणि वज्रमासु निपतत् अर्थोऽस्तु न केवलं येनैकेन विना गुणा तृणलव प्रायः समस्ता इमे। जाति ही अर्थात जाति, जिसे आप जानते हैं ब्राह्मणत्व आदि जो भी जातियां हैं, यातु रसातलम, वो रसातल में चली जाए, अर्थात जाति भले ही रसातल में चली जाए, पाताल लोक में चली जाए, गुणगणै तस्यापि अध गच्छतात्। और गुणों का जो समूह है, है जिस प्रकार से दया, दाक्षिण्य इत्यादि जो गुण हुआ करते हैं, वो उससे भी नीचे, तस्यापि अधो गम्यताम, उसके भी नीचे चला जाए। रसातल और रसातल से भी नीचे कौन चला जाए? गुणों का समूह है, दया, दाक्षिण्य, इस प्रकार की जो गुण है। शीलम शैल तटात पततु, शीलम अर्थात सदाचार, शैल, शैल यानी पर्वत, पर्वत के तट से अर्थात ऊपरी चोटी से पततु गिरे, सदाचार पर्वत की, पहाड़ की चोटी से गिर पड़े। अभिजन है वन्निना संदह्यताम, अभिजन अर्थात कुलीनता, कुलीनता जो है वो वन्नी अर्थात आग से संदह्यताम यानी जल जाए।
शौर्ये वैरिणी आसु वज्रम निपततु। शौर्ये वैरिणी पराक्रम रूपी जो शत्रु है वह वज्रम निपततु, उस पर वज्र गिर जाए। आसु यानी शीघ्र ही, शीघ्र ही उस पर वज्रपात हो जाए और वह पराक्रम रूपी जो गुण है वो समाप्त हो जाए शीघ्र ही। किंतु केवलम, केवल अर्थ है न अस्तु, हमारे लिए तो केवल अर्थ हो, अर्थात केवल धन बच जाए। येन एकेन विना, जिस एक के बिना, इमे समस्ताः गुणाः तृणलव प्रायः भवन्ति, जिस एक के बिना ये समस्त गुण प्रायः तिनके के समान हो जाते हैं। ये सब गुण हो और धनहीन व्यक्ति हो तो निश्चित रूप से उसका कोई सामर्थ्य नहीं रहता, वह तृण के समान तुच्छ हो जाता है। इसलिए भर्तृहरि जी ने नीतिगत बातों में धन के लिए ये बात लिखी है। अनंतर धन ही के लिए दूसरा जो पद्य है, तान इंद्रियाणि अविकलानि तदैव नाम सा बुद्धिरप्रतिहता वचनं तदेव अर्थोस्मरणा विरहित पुरुषः क्षणेन सोप्यन्य एव भवतीति विचित्रमेतत्। कि धन के बिना मनुष्य का सब कुछ परिवर्तन हो जाता है और वही व्यक्ति धन ना होने की स्थिति में अलग दिखाई देता है और धन अचानक धन यदि आ जाए, उसके पास धनागम हो जाए तो फिर वह अलग ही हो जाता है। तो अविकलानि तानि इंद्रियाणि, वही विकार रहित इंद्रियां, अविकलानि तानि इंद्रियाणि, अविकल यानी विकार रहित स्वस्थ, स्वस्थ इंद्रियां, वे ही तो स्वस्थ इंद्रियां हैं। तदैव नाम है, वही नाम है। इंद्रियों का मतलब नेत्र, श्रोत्र, त्वक, त्वचा इत्यादि सब जो इंद्रियां हैं वो सब स्वस्थ हों, तदैव नाम है, वही उसका नाम है। अप्रतिहता सा बुद्धि, और वही अकुंठित उसकी बुद्धि भी होती है। तदैव वचनम, और वही उसकी वाणी होती है।
और किंतु, परंतु अर्थोष्मणा विरहित, अर्थ की ऊष्मा यानी गर्मी से रहित, धन की गर्मी से विरहित यानी कि रहित, स एव तु पुरुष है, वही जो व्यक्ति है, क्षणेन अन्यः एव भवति, क्षण भर में ही दूसरा ही हो जाता है, दूसरे ही प्रकार का वह हो जाता है। इति एतत् विचित्रम अस्ति, यह बहुत ही विचित्र बात है। व्यक्ति वही होता है, वही उसकी स्वस्थ इंद्रियां होती है, वही उसका नाम होता है, वही उसकी अप्रतिहत बुद्धि होती है, वो ही वाणी। लेकिन यदि उसके पास धन धन की जो गर्मी है वो नहीं रहे तो वह क्षण भर में ही परिवर्तित हो जाता है। यह बात धन के लिए। अनंतर बहुत प्रसिद्ध श्लोक जिसे बहुत जगह बोला भी जाता है कि सर्वे गुणाः कांचनम आश्रयन्ति। इस पद्य की जो अंतिम पंक्ति है उसे सब लोग बोलते भी हैं, यथा तथा कोई भी उद्धरण के रूप में। यस्यास्ति वित्तं स नरः कुलीनः स पंडितः स श्रुतवान् गुणज्ञः स एव वक्ता स च दर्शनीयः सर्वे गुणाः कांचनमाश्रयन्ति। यस्यास्ति वित्तम, बिल्कुल सीधा सा अर्थ है। यस्य यानी जिसके पास अस्ति वित्तम, वित्त है, धन है, स नर कुलीन है, वही तो व्यक्ति कुलीन है, अच्छे कुल वाला उसी को माना जाता है, मान लिया जाता है। स पंडित है, वही विद्वान होता है। स श्रुतवान, वही सुनने योग्य। गुणज्ञ है, वही गुणों का जानकार हो जाता है। स एव वक्ता, वही वक्ता। स एव दर्शनीय है, और वही दर्शन के योग्य, देखने योग्य। अर्थात सर्वे गुणाः कांचनम आश्रयन्ति की, इसलिए वे गुण उसमें नहीं हैं, अपितु सभी गुण कांचन में अर्थात धन में निवास करते हैं। जिसके पास भी धन पहुंचता है वही अपने आप में विशिष्ट हो जाता है, वह कुलीन, वही पंडित, वही सुनने योग्य, वही गुणों को जानने वाला, वही वक्ता और वही दर्शनीय लोगों के लिए हो जाता है। ऐसा ये धन की प्रकृति है। अनंतर अगला पद्य देख लेते हैं। यह जो पद्य है वो इसमें विनाश के कारण बताए हैं कि किस किस चीज़ से कैसे कैसे और धन नष्ट कैसे हो जाता है, ये बात इसमें बताई है। शार्दूल विक्रीडितम है पुनः। दौर्मन्त्र्यात् नरपतिर्विनश्यति यतिः संगात् सुतो लालनात् विप्रो वनध्ययनात् कुलं कुतनयात् शीलं खलोपासनात् रिर्मद्यादनवेक्षणादपि कृषिः स्नेहप्रवासाश्रयात् मैत्री च प्रणयात् समृद्ध्यनयात् त्यागः धनम। देखें, दौर्मंत्र्या नृपतिर विनश्यति, अर्थात बुरी मंत्रणा से, दुर्मंत्रणा है दौर्मंत्र्यात, मंत्रणा यदि गलत हो, गलत सलाह यदि दी जाए तो उससे नृपति अर्थात राजा वह विनष्ट हो जाता है। यति ही संगात, यति यानी होता है संन्यासी, संन्यासी संग से नष्ट हो जाता है, आसक्ति से। संग का अर्थ है मोह, आसक्ति। यदि संन्यासी में ये आ गया तो उसका सन्यासीपना नष्ट हो जाएगा। सुतः लालनात्, पुत्र जो है वो अत्यधिक लाड प्यार से बिगड़ जाता है, विनष्ट हो जाता है। विप्रह अनध्ययनात्, यदि कोई विप्र है तो वो बिना अध्ययन के उसका विप्रत्व नष्ट हो जाता है। कुलम कुतनयात, और बुरे पुत्र से कुतनय अर्थात कुपुत्र, कुपुत्र से कुल नष्ट हो जाता है। शीलम खलोपासनात्, और दुर्जनों व्यक्तियों की संगति से, खल यानी दुष्ट, दुष्ट व्यक्तियों की संगति से शीलम अर्थात सदाचार, सदाचरण नष्ट हो जाता है। रीहि मद्यात, मद्य के सेवन से लज्जा नष्ट हो जाती है। ये आप लोक व्यवहार में हम देख पाते हैं कि जो व्यक्ति मद्य सेवन करता है, किसी भी प्रकार का नशा करता है, उसको लज्जा नहीं आती, वो लज्जा से विरहित हो जाता है, उसे कोई पता नहीं होता कि वह क्या कर रहा है और किससे कैसे बात कर रहा है, कैसा व्यवहार कर रहा है। तो बिल्कुल खरी उतरती हुई ये बातें आप देख पा रहे हैं। कृषि ही अनवेक्षणात्, कृषि जो कि खेती है वह नहीं देखने से, उसकी देखभाल न करने से, यदि कोई व्यक्ति बीज वपन करके, बीज बो करके बरसात आने पर और घर पे आके सो जाए और अंत में वह जाकर के फसल काटने के समय चार महीने बाद पहुंचे, तो क्या उसे कोई फसल का एक, अन्न का एक दाना भी मिल पाएगा? तो निश्चित रूप से नहीं। तो अन्वेक्षणात् कृषि विनश्यति, बिना विनश्यति शब्द इनके सबके साथ आएगा। स्नेह है प्रवासाश्रयात, और प्रवास में, प्रदेश में रहने से प्रेम विनष्ट हो जाता है। मैत्री अप्रणयात, और मित्रता अप्रणय से अर्थात स्नेह ना होने से, स्नेह नहीं होने से, प्रेम ना होने से मैत्री मित्रता नष्ट हो जाती है। समृद्धि ही अनयात, और व्यक्ति की समृद्धियां, ऐश्वर्य, ये अन्याय से, अनीति से नष्ट हो जाती है। जो व्यक्ति अनीति पर उतर आता है उसके पास फिर समृद्धि नहीं रहती।
नीति के विपरीत कार्य करने से समृद्धियां वहां से पलायन कर जाती हैं। धनम प्रमादात, और प्रमाद से धन नष्ट हो जाता है। त्यागात च, और त्याग करने से भी, त्याग करने से असावधानी से व्यय करना है वो प्रमादात त्यागात, यानी प्रमाद पूर्वक त्याग करने से धन विनष्ट हो हो जाता है। असावधानी से यदि आप धन का दुरुपयोग करते रहेंगे तो वह नष्ट हो जाता है। ये मुख्य रूप से धन के लिए लिखा है और बहुत सारी बातें इसमें साथ में जोड़ दी गई हैं। अनंतर बहुत ही विशिष्ट श्लोक जिसमें बताया गया है कि धन की गतियां, तीन गतियां होती हैं धन की। तो देखें, दानम भोगो नाश तिस्रो गतयो भवन्ति वित्तस्य, यो न ददाति न भुङ्क्ते तस्य तृतीया गतिर्भवति। कह रहे हैं वित्तस्य यानी धन की, दानम भोगः नाशः तिस्रः गतयः भवन्ति। दान की, दान वित्त की, धन की, दान भोग और नाश, ये तीन गतियां होती हैं। गति शब्द स्त्रीलिंग होने से तीसरा शब्द आया है तीन के लिए। तो दानम भोगः नाशः, धन की तीन ही गतियां हैं, या तो दान दे दिया जाए तो वह श्रेष्ठ गति है, फिर उसका भोग कर लिया जाए यानी कि काम में ले लिया जाए तो भी वह श्रेष्ठ गति है, अथवा फिर तृतीया गति यानी कि नाश की गति है उसकी, यह वह नष्ट होता है। जो धन दान में नहीं दिया गया, जिस धन का उपयोग नहीं कर लिया गया, फिर उसकी अंतिम गति तय है, वो विनष्ट हो जाता है। यह धनम न ददाति, जो न तो दान देता है, न च भुंक्ते, और न ही जो खाता है, खुद पर खर्च करता है, न भोगता है, तस्य तृतीया गति ही भवति, उसकी तीसरी गति अर्थात नाश की गति, वह धन नष्ट हो जाता है। इसलिए यदि धन है तो उसका समुचित रूप से उपयोग हमें दान देने और उपयोग में लेने, भोग में लेने के लिए करना चाहिए, ऐसा भर्तृहरि जी का कथन है। अगला जो पद्य है वो कह रहा है, विविध प्रकार के उदाहरणों से उन्होंने कहा है कि कौन लोग धन के विनष्ट होने पर या कमजोर होने पर भी अच्छे लगते हैं, सुशोभित होते हैं। कौन कौन अपनी दुर्बलता से सुशोभित होते हैं। मणि साणो लीढ समर विजयी हेति दलितो मदक्षीबो नागः सरदि सरितः श्यान पुलिनः कलाशेषश्चंद्र सुरत मृदिता बालवनिता तन्निम्ना शोभन्ते गलित विभवासार्थी सुनराहा। शिखरणी छंद है। कह रहे हैं मणि साणो लीढ़ है, साण पर खरादा गया मणि रत्न। रत्न को जब तक तैयार किया जाता है तो उसे मोटा सारा जो पत्थर का टुकड़ा होता है उसे बिल्कुल पतला सा और उसको खरीद करके उस पर चला करके और यंत्र पर और उसे घिस घिस करके और मणि तैयार, रत्न तैयार किया जाता है। तो वह मणि सुशोभित होती है जब वह शान पर खरादी जाए, बिल्कुल वह कमज़ोर ही सुशोभित होती है, दुर्बल ही। फिर कह रहे हैं समर विजयी हेति दलित है। समर में, युद्ध में विजयी जो योद्धा है वह भी सुशोभित होता है शस्त्रों से घायल होकर के यदि वह आया है, शस्त्रों से घायल योद्धा भी सुशोभित होता है जिसने युद्ध को जीत लिया है। मदक्षीण है नाग है, मद के मद जल से कृश हुआ हाथी में मद जल का प्रभाव होता है, उस समय वह दुर्बल हो जाता है, तो मद जल से क्षीण हुआ हाथी भी बड़ा सुशोभित। नाग नाम है हाथी का, नाग नाग सर्प को भी बोलते हैं और नाग हाथी को भी बोलते हैं संस्कृत में। तो मद मद से मद से क्षीण कृश हुआ दुर्बल हुआ हाथी भी सुशोभित होता है। शरद श्यान पुलिनः सरित है, शरद ऋतु में नदियों के जो तट हैं वो सूख जाते हैं, तो सूखे तटों वाली शरद ऋतु में सरिता अर्थात नदियां, सरिता है नदियां, यह भी सुशोभित होती हैं। कला शेष चंद्र है, कला मात्र से शेष चंद्रमा अर्थात जो द्वितीया का चंद्रमा है वह सबसे सुंदर होता है, उसको देखने के लिए लोग उसकी प्रतीक्षा करते हैं और वह शुभ भी माना जाता है। इसलिए द्वितीया का चंद्रमा बिल्कुल पतला सा होता है, तो उसके दर्शन किए जाते हैं द्वितीया के चंद्रमा के। तो कला शेष चंद्र, कला मात्र से शेष जो चंद्रमा है वह सुशोभित होता है। सूरत मृदिता बाल वनिता और नवयौवना स्त्री रति क्रीड़ा से में मर्दित दुर्बल हुई वह भी सुशोभित होती है। अर्थीसु गलित विभवा, और जो मुख्य जो बात आ रही है जो कहने के लिए वह सबसे विशिष्ट की अर्थिषु यानी कि याचकों पर गलित विभवाहा नराहा, धन से रहित हुए मनुष्य, ऐसे लोग जिन्होंने अपनी संपत्ति को याचकों में दान दे दिया हो और उससे वो दुर्बल अर्थात धनहीन हो गए हों, ऐसे व्यक्ति तन निम्नाः शोभन्ते, वो कृशता से भी अपनी कमजोरी से भी वो सुशोभित होते हैं। अगला हम पद्य देखें, वह भी प्रत्येक वस्तु का मूल्य समयानुसार बदलता रहता है। यह भी धन की महिमा का ही पद्य है। परिक्षीण है कश्चित् स्पृहयति यवानां प्रसृतये, स पश्चात् संपूर्णः कलयति धरित्रीं तृणसमाम्। अतश्चानेकान्त्याद् गुरुलघुतयार्चार्थिषु धनिना अवस्था वस्तूनि प्रथयति च संकोचयति च। कह रहे हैं कश्चित परिक्षीण है यवानां प्रसृतये स्पृहयति सह पश्चात संपूर्ण है सन तृणसमाम धरित्रीं कलयति। कश्चित यानी कोई कोई व्यक्ति, परिक्षीण है अर्थात निर्धन होने पर, यवानाम प्रसृतये, जो यव बोलते हैं जो को, जो नाम वाले धान्य विशेष के प्रसृतये, प्रसृति मात्र मुट्ठी भर के लिए, प्रसृतये का अर्थ है प्रसृति मात्र हेतु, मुट्ठी भर बोलते हैं, प्रसृति यानी मुट्ठी भर, प्रसृति मात्र जो के लिए वह इच्छा करता है कि मुझे तो मुट्ठी भर अनाज मिल जाए बस, वो भी जो। तो यवानाम प्रसृतये स्पृहयति, इच्छा करता है, और दुर्बलता में जब वह निर्धन होता है तब, स पश्चात संपूर्ण है सन तृण समाम धरित्रीम कलयति, और फिर वह यदि समृद्ध हो जाए, संपूर्ण है सन, संपूर्ण होता हुआ अर्थात वह समृद्ध होता हुआ वह व्यक्ति बाद में क्या करता है, तृण समाम धरित्रीम कलयति, तिनके के समान तुच्छ इस धरती को समझता है। थोड़ा सा समृद्ध हो गया तो समृद्धि के साथ वही व्यक्ति जो एक मुट्ठी भर धान्य के लिए, धन जो के लिए इच्छा करता था कि मुझे ये मिले, वही बड़ी बड़ी याचना से वो रहता था, अब वह पृथ्वी को, पूरी पृथ्वी को तिनके के समान समझता है, अरे हट, मैं क्या समझता हूँ, इस तरह से। अतश्च अर्थेषु अनैकांत्यत गुरुलघुतया धनीनाम अवस्था वस्तूनि प्रथयति संकोचयति च। इसलिए अर्थिषु यानी कि वस्तुओं में अनेकांत्याद अनियत भाव होने के कारण गुरु लघुतया, गुरु और लघुता का भाव धनी नाम धनिकों की अवस्था के अनुसार वस्तुओं को बड़ा यानी कि प्रथयति बड़ा बना देती है, संकोचयति या फिर छोटा बना देती है। यानी पदार्थों की महत्ता और लघुता के विषय में अनियतता होने से पदार्थों की लघुता और उनकी जो उच्चता महत्ता है वो धनवानों की अवस्था से निर्धारित होता है कि वस्तु छोटी है कि बड़ी है। धन का यदि प्रवाह ज़्यादा हो जाए तो फिर हर वस्तु तुच्छ लगती है, बड़ी भी। और धन का यदि अभाव हो तो तुच्छ सी वस्तु भी बहुत बड़ी लगने लगती है। यह धन का विशिष्ट जो है ना गुण है। जिसके पास धन आता है वह इस तरह का व्यवहार करता है, जहाँ से धन चला जाता है वहाँ व्यक्ति दूसरे प्रकार का व्यवहार करता है। तो अगली कक्षा में हम पुनः धन से संबंधित और पद्यों को लेकर उपस्थित होंगे। तावत् भवेत् शुभम मंगलम। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।